New words and their meaning in Hindi. Hop, छलांग, पार्क, बाग या उद्यान, मार्क, निशान, वॉली, एक तरह का खेल, इसे पूरी तरह से वॉलीबॉल कहते हैं। अराउंड, चारों ओर, हाइड एंड सीक, लुक्का छिपी। Let's read and find out which games do children play in the park. कौन सा खेल बच्चे पार्क में खेलना यानी बाग में खेलना पसंद करते हैं या खेलते हैं? आंसर होगा children play hide and seek and hop hop in the park. बच्चे लुका छुपी और कूदा कूदी खेलते हैं पार्क में। Second question, name the games played in the field. कौन सा खेल मैदान में खेलते हैं? आंसर होगा the games that are played in the field are playing with top, volleyball, bat and cat. कौन कौन से गेम्स खेलते हैं फील्ड में? तो लट्टू के साथ खेलते हैं, वॉलीबॉल के साथ खेलते हैं, बैट यानी बल्ले के साथ खेलते हैं और पुशी कैट के साथ भी कभी-कभी खेलते हैं। What are the games for children? बच्चों के लिए कौन-कौन से खेल हैं? आंसर होगा the games for children are hide and seek, ludo, hop hop, run, volleyball, chess, badminton. बच्चों, इसके अलावा भी आप अपने पसंद के कोई भी गेम्स का नाम आंसर्स में लिख सकते हैं। Let's choose the rhyming word from the poem. Poem से राइमिंग वर्ड को आपको चूज करके लिखना है। तो सबसे पहला दिया है बच्चों पार्क। पार्क का राइमिंग वर्ड होगा dark. Hop, top, bat, cat. अब बच्चों आप लोगों को एक चित्र दिख रहा होगा और उसमें बहुत सारे बच्चे दिख रहे हैं, वो कुछ ना कुछ एक्टिविटीज कर रहे हैं, एक्शंस कर रहे हैं। अब हम लोगों को उन एक्शंस को पहचानना है और मैचिंग करना है। तो आपके लिए मैंने मैचिंग किया है, आप देखिए। किकिंग, किकिंग का मतलब होता है कि पैरों से किसी चीज को मारना। तो पैर से किसी चीज को देखिए वो क्या कर रहा है, बॉल को मार रहा है, है ना, फुटबॉल को किक कर रहा है, तो किकिंग।
इसके बाद देखिए बैटिंग बैटिंग को किसके साथ हम लोगों ने मैच किया है? जिसमें एक छोटा सा बच्चा आ, वो बैट लेके खड़ा है विकेट के सामने। फिर जंपिंग जंपिंग का मतलब होता है कूदना। तो एक बच्चा जो है वो जंप करने की कोशिश कर रहा है तो उसके साथ मैचिंग होगा। फिर रनिंग रनिंग यानी दौड़ना। तो एक गर्ल जो है वो दौड़ रही है तो हम लोगों ने उसके साथ मैच किया। फिर है थ्रोइंग डिस्क यानी एक डिस्क होता है फ्लाइंग डिस्क जिसको कहते हैं, उसको हवा में उड़ाने से, हाथों से जब हवा में उसको फेंकते हैं तो वो उड़ने लगता है तो वो थ्रोइंग डिस्क हो जाता है वो game. Let's fill in the blanks choosing from the bracket. आपको ब्रैकेट से चूज करके चुन के ऐसा एक शब्द लिखना है जो कि आपके सामने जो लिखा हुआ है उस शब्द के साथ मैच करता हो। तो पहला वर्ड है हाइड एंड सीक, टेक तो नहीं होगा, हाइड एंड सीक होगा। नेक्स्ट है मार्क ऑन द टेबल की फ्लोर, तो मार्क ऑन द फ्लोर होगा। नेक्स्ट है प्ले इन द फील्ड है और वॉल है, इसमें से आपको चूज करना है। तो फील्ड यानी मैदान और वॉल यानी दीवार, तो दीवार पे तो हम लोग खेलते नहीं हैं, तो फील्ड होगा, प्ले इन द फील्ड।